टीवी के मिस्टर बजाज बने 18 करोड़ के घर के मालिक। ronit roy ने mumbai में खरीदा सुपर लग्जीरियस अपार्टमेंट। 4 साल पहले कर रहे थे तंगहाली का सामना, तो नहीं बचा था गार्ड्स को सैलरी देने का पैसा। बेचनी पड़ गई थी एक्टर को अपनी महंगी गाड़ियां। जी हां, टीवी के मिस्टर बजाज यानी कि पॉपुलर एक्टर ronit roy अब एक सुपर लग्जीरियस अपार्टमेंट के मालिक बन गए हैं। सिटी ऑफ ड्रीम्स में अपना घर लेना जहां किसी के लिए भी एक सपने जैसा होता है, तो अब टीवी के मिहिर ने अपने लिए पूरे 18 करोड़ की कीमत का घर खरीद लिया है। और रोनित से जुड़ी इस खास खबर का दावा लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स में किया गया है। रिपोर्ट्स की माने 58 साल के रोनित ने mumbai के समंदर किनारे अपना नया आशियाना खरीदा है। बताया जा रहा है कि एक्टर ने एक सी फेसिंग अपार्टमेंट लिया है। एक लीडिंग न्यूज वेबसाइट की रिपोर्ट के मुताबिक ronit roy ने mumbai के वर्सोवा में समंदर के किनारे एक आलीशान घर खरीदा है। इसकी कीमत 18 करोड़ 34 लाख रुपए है। रोनित का यह फ्लैट अंधेरी में 4259 वर्ग फुट में फैला है और ये मैक्रोटेक डेवलपर्स का है। रोनित का ये नया फ्लैट बिल्डिंग की 20वीं मंजिल पर है और इसे खरीदने के लिए एक्टर ने 1 करोड़ 13 लाख रुपए स्टैम्प ड्यूटी भी चुकाई है। ये घर लग्जरी फैसिलिटीज से लैस है। इसमें 4 पार्किंग स्लॉट्स के साथ साथ प्राइवेट स्विमिंग पूल और पर्सनल जिम भी है। रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि 20वें फ्लोर पर स्थित अदालत फेम एक्टर ने 10 जून को ही इस घर का रजिस्ट्रेशन करवाया है। तो जैसे ही रोनित के घर खरीदने की यह खबर सामने आई तो इससे हर कोई हैरानी में पड़ गया। भाई आखिर टीवी के मिस्टर बजाज ने अपने न्यू स्वीट होम के लिए एक झटके में 18 करोड़ की भारी भरकम रकम खर्च कर डाली। तो इससे कुछ वक्त पहले ही वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का सामना कर रहे थे। जी हां, कोरोना महामारी के वक्त रोनित ने बेहद बुरे दौर का सामना किया। दरअसल रोनित ने खुद यह खुलासा किया था कि उनका बिजनेस ठप पड़ गया था, उनके पास कोई काम नहीं था। 130 कर्मचारी थे जिनकी फैमिली की जिम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर थी। उनके पास अपने गार्ड्स को सैलरी देने तक के पैसे नहीं थे। यहां आपको बता दें कि ronit roy ने अपनी सिक्योरिटी एजेंसी की शुरुआत साल 2000 में आमिर खान के साथ फिल्म लगान के दौरान की थी। वो आज भी फिल्म इंडस्ट्री में सभी को सर्विस मुहैया कराते हैं, लेकिन महामारी के दौरान इस कंपनी पर बुरा असर पड़ा था, जिसके चलते वो बुरे दौर से गुजरे थे। स्टाफ को सैलरी देने के लिए रोनित ने अपनी लग्जरी मिनी कूपर कार और घर के और भी सामान बेच डाले थे ताकि उनके स्टाफ की सैलरी का बंदोबस्त हो पाए। ऐसे में अब 4 साल बाद जब रोनित ने अपने लिए 18 करोड़ की कीमत का अपार्टमेंट खरीदा है तो हर कोई शॉक्ड रह गया है। लोग एक्टर से ऐसे सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर इतने कम वक्त में रोनित ने कैसे इतनी कीमत खर्च कर अपना नया घर खरीद लिया। वहीं बात रोनित की फैमिली की करें तो रोनित ने नीलम सिंह से शादी की है। उनके 3 बच्चे, 2 बेटी और 1 बेटा है। अक्सर इवेंट्स में वो अपने बच्चों के साथ दिखाई देते हैं। उनका बेटा अगस्त्य अपनी हाइट के कारण चर्चा में छाया रहता है।